पहले समय में किसी नगर में एक धनी व्यापारी रहता था। दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था। नगर के सभी लोग उस व्यापारी का सम्मान करते थे। इतना सब कुछ संपन होने के बाद भी वो व्यापारी बहुत दुखी था क्योंकि उसका कोई पुत्र नहीं था। जिस कारण अपने मृत्यू के पश्चात व्यापार के उत्तराधिकारी की चिंता उसे हमेशा सताती रहती थी। पुत्र प्राप्ती की इच्छा से व्यापरी प्रत्येक सोमवार भगवान शिव की व्रत पूजा किया करता था और शाम के समय शिव मंदिर में जाकर शिव जी के सामने घी का दिपक जलाया करता था। उसकी भक्ती देखकर मा पार्वती प्रसन हो गई और भगवान शिव से उस व्यापारी की मनोकामना पूर्ण करने का निवेधन किया। भगवान शिव बोले इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की जैसा कर्म करते हैं, उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है। शिव जी द्वारा समझाने के बावजूद मा पार्वती नहीं मानी और उस व्यापारी की मनोकामना पूर्टी हे तू, वे शिव जी से बार-बार अनुरोध करती रही। अंततह माता के आगरह को देखकर भग समय तक जीवित नहीं रहेगा। उसी रात भगवान शिव उस व्यापारी के स्वपन में आये और उसे पुत्र प्राप्ती का वरदान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की भी बात बताए। भगवान के वरदान से व्यापारी को खुशी तो हुई, ले में खुशिया भर गई, बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारो मनाया गया, परंतु व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई, क्योंकि उसे पुत्र की अलप आयू के रहसे का पता था। जब पुत्र 12 वर्ष का हुआ, तो व्यापारी ने उसे उसक मामा के साथ पढ़ने के लिए वारानसी भेज दिया। लड़का अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्ती हेतू चल दिया। रास्ते में जहां भी मामा भांजा विश्राम हेतू रुकते, वही यग्या करते और ब्रह्मनों को भोजन कराते। लंबी यात्रा के बाद मामा और भांजा एक नगर में पहुँचे। उस दिन नगर के राजा की कन्या का विवाह था, जिस कारण पूरे नगर को सजाया गया था। निश्चित समय पर बारात आ गई, लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने के कारण बहुत चिंतित था। उसे भाय था कि इस बात का पता चलने पर कहीं राजा विवाह से इनकार न कर दे। इससे उसकी बदनामी भी होगी। जब वर के पिता ने व्यापारी के पुत्र को देखा तो उसके मस्तिष्क में एक विचार आया। उसने सोचा क्यों न इस लड़के को दूलहा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दू। विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूंगा और राजकुमारी को अपने नगर ले जाऊंगा। वर के पिता ने लड़के के मामा से इस संबंध में बात की। मामा ने धन मिलने के लालच में वर के पिता की बात स्वीकार कर ली। लड़के को दूले का वस्त्र पहना कर राजकुमारी से विवाह कर दिया गया। राजा ने बहुत सारा धन दे कर राजकुमारी को विदा किया। शादी के बाद लड़का जब राजकुमारी के साथ जब राजकुमारी ने अपनी ओड़नी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया। शेयनावस्था में ही उसके प्रान पखेरू उड़ गए। सूर्योदे पर मामा मृत भांजे को देखकर रोने लगा। आसपास के लोग भी एकत्र होकर दुख प्रकट करने लगे। लड़के के मामा के रोने विलाप करने के स्वर समीब से गुजरते हुए भगवान शिव और माता पार्वती भी सुने। पार्वती ने भगवान से कहा, प्रान नात, मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे। आप इस व्यक्ति के कष्ट को अवश्य दूर करें। भगवान शिव में पार्वती के साथ अद्रिश्य रूप में समीब जाकर देखा, तो भोल को जीवन देने का आगरह किया। माता पार्वती के आगरह पर भगवान शिव में उस लड़के को जीवित होने का वरदान दिया, और कुछ ही पल में वो जीवित होकर उट बैथा। शिक्षा समाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया। दोनों चलत ही लड़के और उसके मामा को पहचान लिया। यग्या के समाप्त होने पर राजा, मामा और लड़के को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत साधन, वस्त्र, आदी देकर राजकुमारी के साथ विदा कर दिया। इधर भूखे प्यासे रहकर व्या पस लोटने का समाचार सुना, तो वो बहुत प्रसन हुआ। वो अपने पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा। अपने बेटे के विवाह का समाचार सुनकर पुत्रवधु राजकुमारी को देखकर उसकी खुशी का थिकाना न रहा। उसी रात भग पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है। पुत्र की लंबी आयू जानकर व्यापारी बहुत प्रसन हुआ। सोमवार का व्रत करने से व्यापारी के घर में खुशिय लोटाएं। शास्त्रों में लिखा है कि जो स्त्री पूरुष सोमवार का विधिवत व्रत करते और व्र